नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम आपके लिए पहली टेस्ट सीरीज जो है शुरू करने जा रहे हैं। ओके, आपको पता है हमारा जो न्यू बैच है वो आज से शुरू हो रहा है। तो फर्स्ट वीडियो जो है हमारे पास वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर टाइटल्स पहले से ही दिया हुआ है, TET non medical solve question paper 2012। Okay, यहाँ पे केवल जो अगर आप बुक लोगे तो वहाँ पे केवल आपको जो उसके आंसर्स हैं वो ही मिलेंगे। ओके, बट हमने कोशिश की है कि मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए ताकि आपको काफ़ी हेल्प हो सके। एंड आज पहली वीडियो तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन मैं दे देता हूँ। इन पेपर्स को करने का मेन मोटिव ये है कि जो भी हम स्टडी करेंगे आपको खुद ब खुद लगता रहेगा, जो भी हम थ्योरीज पढ़ेंगे कि जो हम स्टडी कर रहे हैं वो अकॉर्डिंग टू सिलेबस ही है। ओके, ऐसा नहीं है कि जो हम स्टडी कर रहे हैं वो आउट ऑफ सिलेबस है। ओके, एंड इससे आपके पास टेट एंड TGT दोनों में काफ़ी हेल्प होगी। तो फर्स्टली हम 2012 से लेकर 20 तक जो भी पेपर आए हैं पॉसिबल होगा तो उन सभी को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे एंड आपको डेली उन वीडियोस को प्रोवाइड करवाएंगे। ओके, हो सकता है अगर बीच में कोई ये वीडियोस ना आ पाए तो हम आपको इन्फॉर्म पहले से ही कर देंगे। ओके, एंड तकरीबन मुझे लगता है कि जनवरी 15 तक ये कवर हो जाएगा। उसके बाद जो हमारा सेकंड पार्ट है उसका वो मैं शुरू कर दूंगा, जो सिलेबस मैं बना दूंगा एंड उसके बाद हम जो थ्योरेटिकल स्टडी है उसको करना शुरू करेंगे। सो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो क्योंकि तकरीबन यहाँ पे 150 क्वेश्चन है एंड 150 क्वेश्चन को करने में काफ़ी टाइम लगेगा। ओके, सो अगर एक वीडियो में कवर होते हैं तो मैं एक वीडियो के अंदर पूरे के पूरे पेपर को कवर कर दूंगा, अदरवाइज़ इसके मैं 2-3 पार्ट भी बना दूंगा। ओके, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास यहाँ पे है HP जी के से related. Himachal Pradesh was part C state. तो हिमाचल प्रदेश पार्ट सी कब बना था आपके पास? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास। ओके, तो हिमाचल प्रदेश जो पार्ट सी कब बना था आपके पास? जुलाई फर्स्ट 1954 से। ओके, एंड 56 तक जो है आपके पास ये पार्ट सी स्टेट जो है बना रहा था। सो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर क्या है हमारे पास? जुलाई फर्स्ट 1954 को हिमाचल प्रदेश जो है पार्ट सी बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, first Himachali to lead Olympic hockey team is. तो फर्स्ट हिमाचली कौन थे जिन्होंने ओलंपिक टीम में जो है हॉकी, जो ओलंपिक में हॉकी टीम को लीड किया था, वो थे आपके पास चरणजीत सिंह। ओके।
नेक्स्ट है हमारे पास the author of Himachal past present and future. काफ़ी टाइम ये क्वेश्चन एग्जाम में आपके पास आया है। ओके, हो सकता है बाई चांस अगर हमसे कोई गलत क्वेश्चन हो जाए तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अदरवाइज़ कमेंट नहीं कर पाओगे तो आप हमें इनबॉक्स में ज़रूर मैसेज कीजिएगा। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम उसको इम्प्रूव कर देंगे। So Himachal past present and future के ऑथर कौन है हमारे पास? देवराज शर्मा जी। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास sugar beet and saffron are produce in the district of. तो शुगर बीट हो गया आपके पास, सैफरॉन हो गया, तो हिमाचल में ये कहाँ पे होते हैं हमारे पास? ये सबसे ज़्यादा किन्नौर में होते हैं। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास सूरजताल एंड चंद्रताल आर. तो सूरजताल और चंद्रताल क्या है हमारे पास? ये आपके पास लेक्स हैं। कैसी लेक्स हैं? नेचुरल लेक। ये आपके पास लाहौल स्पीति में प्रेजेंट है, जहाँ से आपके पास चिनाब रिवर निकलती है। नेक्स्ट है हमारे पास Kufri Jeevan and Kufri Jyoti are the varieties of. तो ये तो पता नहीं कितनी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, ये आपके पास पोटैटो की वेराइटीज़ है। नेक्स्ट है हमारे पास Dyotsiddh temple is in the district of. तो द्योटसिद्ध आपको पता है बाबा बालकनाथ जी के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस मंदिर है एंड वो आपके पास हमीरपुर में प्रेजेंट है। नेक्स्ट आपके पास है इनकरेक्ट मैच। तो होली फेयर कहाँ पे होता है आपके पास? सुजानपुर में होता है, सही है। नलवाड़ी मेला आपके पास बिलासपुर में होता है। मिंजर मेला आपके पास रेणुका, सॉरी जो रामपुर है ये आपके पास यहाँ पे गलत है। ओके, रेणुका तो आपके पास सिरमौर में होता है। सी जो है आपके पास यहाँ पे इसका गलत ऑप्शन है। नेक्स्ट है हमारे पास study of population trend is called. तो स्टडी ऑफ पॉपुलेशन को हम क्या कहते हैं? डेमोग्राफी। और गाइज एक बात याद रखिए, इन क्वेश्चन से हर टाइम एग्जाम रिपीट होते हैं। ये क्वेश्चन आपके पास रिपीट हुआ है। ओके, एंड जो आपके पास ऊपर क्वेश्चन है जैसे this question and Surajtal Chandratal sugar beet and जो आपके पास Himachal past present and future के राइटर हैं वो कौन से हैं। ओके, तो ये क्वेश्चन कंटिन्यूसली रिपीट होते हैं हमारे पास, तो इनको एकदम अच्छे से पढ़िएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास चिपको आंदोलन। तो ये कब हुआ था आपके पास? 1973 में, और ये पेड़ों से रिलेटेड है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास बड़ा शिगड़ी। तो बड़ा शिगड़ी क्या है हमारे पास? एक ग्लेशियर है। ऑप्शन नंबर डी जो है हमारे पास एक राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास शिशु फेयर। तो शिशु फेयर जो है आपके पास किस धर्म से रिलेटेड है? वो हमारे पास रिलेटेड है बुद्धिस्ट। ओके, बौद्ध धर्म जो है वो उनसे हमारे पास रिलेटेड है। नेक्स्ट है हमारे पास Ujjagjama is a traditional folk dance of. तो उजगजामा काफ़ी फेमस है और ये कहाँ पे होता है आपके पास? ये हमारे पास होता है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। ओके, उजगजामा। नेक्स्ट है हमारे पास अब हमारे पास मैथ से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं। Okay, so which number is neither a prime number nor a composite number. तो कौन सा नंबर है हमारे पास वो? तो गाइज याद रखिए वन नंबर आपके पास कभी भी प्राइम नंबर नहीं होता है, क्योंकि प्राइम नंबर वो ही होगा जहाँ पे आपके पास उसके टू फैक्टर बनेंगे, एक तो वो खुद होगा, एक आपके पास वन होगा। ओके, तो ये जो है आपके पास यहाँ पे सीधा ही गलत हो गया। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे क्वेश्चन है the prime number between one to hundred. तो वन टू हंड्रेड के बीच में आपके पास ट्वेंटी फाइव प्राइम नंबर आते हैं, तो right answer is twenty five. Okay, next हमारे पास between two given rational number, आपके पास यहाँ पे टू रैशनल नंबर हैं, सॉरी आपके पास यहाँ पे फ्रैक्शंस हैं, आपको बताना है इनके बीच में कितने रैशनल नंबर जो हैं आ सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपके पास फ्रैक्शंस हैं, तो फ्रैक्शन में आप कितने भी नंबर लिख सकते हैं, so it mean infinite rational number जो है इसमें आपके पास आते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास seventeen, by selling an article for four twenty five, यानी कोई पर्सन है जिसने फोर ट्वेंटी फाइव में किसी चीज़ को बेचा एंड उसे लॉस हुआ है फिफ्टीन परसेंट का, तो आपको कॉस्ट या जो कॉस्ट है वो निकालनी है। एक आपके पास इस क्वेश्चन को करने के दो तरीके हैं। फर्स्ट है आप फार्मूला यूज़ कीजिए। फार्मूला क्या होता है हमारे पास? हमारे पास फार्मूला है hundred upon hundred minus loss is equal to cost price upon selling price. Okay, अब यहाँ पे अगर आपको गेन हुआ है तो हम प्लस जी कर देंगे जितना आपको गेन हुआ है। ओके, ये फार्मूला वैसे इजी है, आप इसमें भी इसको याद रख सकते हैं क्योंकि दूसरा थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। दूसरे में हम क्या करते हैं, जैसे फोर ट्वेंटी फाइव है तो उसे पंद्रह परसेंट का नुकसान हुआ है, it mean उसने इस चीज़ को कितने में बेचा है आपके पास eighty five percent, eighty five percent है आपके पास फोर ट्वेंटी फाइव। ओके, तो यहाँ से आप इसका वन परसेंट डायरेक्टली निकाल सकते हैं। तो जो हमारे पास यहाँ पे फार्मूला गिवन है, अब हम इसमें वैल्यू लगाएंगे। हमारे पास लॉस हुआ है तो कितना लॉस हुआ है आपके पास फिफ्टीन परसेंट का, तो हमारे पास क्या आएगा हंड्रेड अपॉन, जब माइनस फिफ्टीन करूँगा तो एटी फाइव आपके पास यहाँ पे आ जाएगा is equal to cost price हमें निकालनी है, सेलिंग प्राइस हमारे पास टू फोर्टी फाइव है। तो हमारे पास किस तरह क्वेश्चन बनेगी, one zero zero into four twenty five upon eighty five. Okay, ये हमारे पास यहाँ पे टर्म बन गई है। या जो मैंने आपको बताया आप उस तरह से भी कर सकते थे। आपको क्या निकालना था, एट्टी करते आप, इस तरह से आप इसको निकाल सकते थे। ओके, इसका वन परसेंट निकालना था आपको, आपके पास वन परसेंट आ जाएगा, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, आप उस तरह से भी इसको कर सकते थे। ओके, तो जब हम इसको यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास इसका आंसर कितना आएगा, five zero zero. Okay, formula मैंने आपको बता दिया। इस तरह के कोई भी क्वेश्चन आपको आएंगे तो आप उसी फार्मूले को यूज़ करेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास the maximum number of common tangent drawn to टू इंटरसेक्टिंग सर्कल, आपके पास कोई दो इंटरसेक्टिंग सेक्टिंग सर्कल है तो उसमें कितने जो है maximum number of common tangent आप ड्रॉ कर सकते हैं। तो हम केवल वहाँ पे टू कॉमन टेंजेंट जो है वो ड्रॉ कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपके पास, तो ये आपके पास सिंपल इंटरेस्ट से रिलेटेड फार्मूला था। आपको यहाँ पे टाइम भी गिवन है एंड आपको यहाँ पे पूछा गया है कि simple interest on a sum of money at the end of five year is four upon five of sum itself and rate आपको यहाँ पे कैलकुलेट करना है। तो इस क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे, तो आपके पास जो भी वैल्यूज़ यहाँ पे गिवन है, आपके पास यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट गिवन है, कितना है four upon five P. Okay, इस तरह से आपके पास गिवन है एंड तो हम सिंपल फार्मूला यूज़ करेंगे, principal into rate into time upon hundred. Okay, तो यहाँ से इसको मैं इरेज कर देता हूँ क्योंकि सिंपल इंटरेस्ट की जगह हम डायरेक्टली जो इसकी वैल्यू हमारे पास गिवन है हम वही वैल्यू इसको पुट करेंगे। सो एक मिनट, ओके, तो इसकी वैल्यू जो भी मैं पुट करूँगा यहाँ पे, आ, हमारे पास एक वैल्यू है four upon five P into sorry is equal to P into R हमें कैलकुलेट करना है इंटू टाइम कितना है हमारे पास five upon one zero zero. तो यहाँ से अगर मैं इस वैल्यू को रीअरेंज करूँगा तो हमारे पास जो इसका आंसर बनेगा वो बनेगा R is equal to four upon five into one zero zero upon five. Okay, क्योंकि पी के साथ वो जो परली साइड पी है वो कैंसिल हो जाएगा आपके पास। ओके, सो यहाँ पे जो हमारे पास इसकी वैल्यू आएगी वो हमारे पास बनेगी तकरीबन sixteen percent. Okay, so answer क्या होगा हमारे पास यहाँ पे sixteen percent. Okay, this is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं। तो आपको यहाँ पे एच सी एफ दिया गया था, तो एच सी एफ निकालना है आपको। तो ये तो नॉर्मल था, आप इसको केवल फैक्टराइज कीजिए। अगर हम ट्वेंटी वन को फैक्टराइज करते हैं तो seven into three into x cube into y raise to power seven, इस फर्स्ट को मैं ब्रेक करूँगा। अगर सेकंड को ब्रेक करता हूँ तो seven into five into x raise to power five है आपके पास, तो थ्री कर दीजिए यहाँ पे इंटू या y raise to power and इसको मैं थोड़ा सा और ब्रेक करता हूँ तो हमारे पास ये यहाँ पे बनेगा, हमारे पास x raise to power two यहाँ पे एक और बच गया क्योंकि x raise to power five था, into y raise to power five, इसी तरह से आपके पास यहाँ पे रह जाएगा। तो जो कॉमन है हमारे पास वो यहाँ पे क्या बनता है, एक तो सेवन आता है आपके पास, एक x raise to power three हमारे पास बचता है। ओके, एंड जो एक और टर्म है हमारे पास वो आप यहाँ से निकाल सकते थे, ओके, यहाँ से हम निकाल सकते थे, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, y raise to power five into y raise to power two. Okay, तो हमारे पास y रेज टू पावर जो टू है वो भी यहाँ पे एक कॉमन टर्म आ रही है, सॉरी नॉट इधर y raise to power five common term आ रही है। तो यहाँ पे राइट आंसर कौन सा बनेगा, दिस. ओके, थोड़ा सा यहाँ पे मुझे लगता है कि हौच पौच हो गया ये, चलिए कोई बात नहीं, तो दोबारा से मैं इसको बता देता हूँ। ट्वेंटी वन को आपको क्या करना है, कॉमन फैक्टर निकालने हैं। तो एक सेवन होगा आपके पास इंटू एक x raise to power three आपके पास होगा, seven into three twenty one. Okay, and next आपके पास क्या है, थर्टी फाइव है, तो यहाँ पे फाइव इंटू सेवन क्या होगा, थर्टी फाइव होगा, into x raise to power two है आपके, sorry x raise to power five है, तो इसको हम ब्रेक कर सकते हैं, कॉमन निकालना है तो x raise to power three into x raise to power two इसको मैं लिख सकता हूँ। ओके, एंड इस यहाँ पे आपके पास x raise to power seven है, तो हमें इसके बराबर बनाना है, तो y raise to power five में इसको लिख सकता हूँ into y raise to power two भी मैं इसको लिख सकता हूँ, क्योंकि इन दोनों का कॉम्बिनेशन है। एंड uh, इसके साथ मैं इसको y raise to power five लिख सकता हूँ। तो कॉमन हमारे पास जो आएंगे वो आएंगे y raise to power five and x raise to power three, okay, and seven common है इनमें। ओके, तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आपके पास यही होंगे, seven x cube and y raise to power five. Okay, next है हमारे पास two equal side of triangle are five metre. हमारे पास जो ट्राइंगल है उसकी जो इक्वल साइड है वो कितनी है, five metre less thrice the third side. Okay, if the perimeter of the triangle is fifty three, यहाँ पे गलत है थोड़ा सा, क्योंकि अगर फिफ्टी थ्री होगा तो हमारे पास जो आंसर आ रहा है वो कुछ और ही हमारे पास आएगा। सो, चलिए इसको इसी तरह से करके देखते हैं पहले। तो फर्स्टली हमारे पास क्या है, two equal side of a triangle are five metre. तो जो हमें यहाँ पे दिया हुआ है हम उसी को पहले लिखेंगे। तो आपको जो भी यहाँ पे गिवन है आप उसको लिखेंगे सबसे पहले। Two equal side of a triangle are five metre, यानी ट्राइंगल की जो दोनों साइड हैं वो इक्वल हैं और कितनी, और वो आपके पास कितनी है, फाइव मीटर लेस हैं थ्राइस द थर्ड साइड से। Okay, and if the perimeter of the triangle is fifty three, आपको लेंथ निकालनी है जो इक्वल साइड्स हैं आपके पास, इक्वल साइड्स की लेंथ निकालनी है। तो फर्स्टली हम अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन चलेंगे। तो हम मान लेंगे जो थर्ड साइड है, थर्ड साइड कितनी है हमारे पास, equal to x M. Okay, x M इसकी वैल्यू को मान लेंगे। अब चलेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो हमारे पास अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बनता है, कितनी कम है वो तीन गुना कम है, तो हमने एक्स मान लिया है उसको। ओके, एंड फाइव मीटर जो है वो कम है, so plus x is equal to fifty three. तो इस क्वेश्चन से हमारे पास ये इक्वेशन बनती है। एंड इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो हमारे पास बनेगा six x minus ten plus x is equal to fifty three and seven x is equal to sixty three. जब मैं इसको सॉल्व करूँगा so this will be equal to x is equal to sixty three upon seven is equal to nine centimetre. So अगर नाइन सेंटीमीटर वैल्यू आ रही है तो हमने इक्वेशन क्या निकाली थी, three x minus five. Okay, क्योंकि हमें पता था जो लेंथ है इक्वल साइड्स की वो आपके पास क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे गिवन है three x minus five. Okay, so इसमें से आपको क्या करना है, जो x की वैल्यू पुट करेंगे हम तो ट्वेंटी सेवन आएगा, it mean minus five is equal to twenty two metre जो है हमारे पास इसका यहाँ पे राइट आंसर आएगा twenty two metre. Okay, next है हमारे पास which of the following can be the possible length in centimetre of a triangle. आपको यहाँ पे बताना है कि पॉसिबल कौन सी है। तो हमारे पास कुछ रूल्स होते हैं और ये क्वेश्चन काफ़ी टाइम अब एग्जाम में पूछा जा रहा है। तो हमारे पास रूल्स होते हैं कि जो ट्रायंगल है अगर उसकी जो दो साइड्स हैं आप सॉरी जो सम है दो साइड का वो तीसरे से ज़्यादा होगा। ओके, ये हमारे पास रूल होता है। यानी जैसे मान लीजिए आपके पास एक है, दो है, तीन है, सेंटीमीटर में है सारी, तो इन दोनों का सम जो है वो थर्ड से ज़्यादा होना चाहिए, तभी ये ट्रायंगल की साइड्स होगी। यानी जो टू स्मॉल साइड्स हैं उनका सम जोड़ के तीसरी से ज़्यादा आपके पास होना चाहिए। यानी और triangle will possible when the length of any two side of a triangle will be greater than third, यानी x प्लस वाई की वैल्यू जो है ज़्यादा होनी चाहिए z से। ओके, तो आप यहाँ पे वही करोगे, जो स्मॉल साइड्स हैं हमारे पास उनका हम सम करेंगे जो टू स्मॉल्स हैं। ओके, क्योंकि हमें पता है ज़्यादा जो होगा वो हाइपोटेन्यूज होगा, तो उन दोनों का सम जो है हाइपोटेन्यूज से ज़्यादा होना चाहिए। तो अगर आप देखोगे तो केवल एक ही यहाँ पे टर्म ऐसी है जो इस रूल को फॉलो करती है, वो है हमारे पास सी। तो सी जो है आपके पास यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास A B C is a isosceles right triangle, right angle at C. आपके पास एक ट्रायंगल है, सी के ऊपर राइट एंगल है, ए बी मैं इसको नाम दे देता हूँ, ये आपके पास आइसोसेलेस ट्रायंगल है। It mean दोनों साइड्स जो हैं इक्वल हैं आपके पास, यानी जो आपके पास सी ए है is equal to B A. Okay, दोनों इक्वल है हमारे पास। हमें बताना है तो हमें इन टर्म्स को एक्सप्लेन करना है जो नीचे दी गई है। तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, तो हाइपोटेन्यूज आपके पास यहाँ पे क्या है, ए बी आपके पास यहाँ पे हाइपोटेन्यूज है, बी सी आपके पास यहाँ पे जो परपेंडिकुलर आ जाएगा, एंड सी ए जो है आपके पास यहाँ पे इसका वैल्यू आ जाएगी। ओके, सो इसमें हम लगाएंगे directly equation. So A B square is equal to A C square plus B C square. Okay, तो हमने यहाँ पे पहले ही आपके पास एक टर्म निकाल दी थी, जो ए सी है आपके पास वो किसके बराबर है, बी सी के बराबर है। ओके, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा आपको ये इक्वल नहीं होगी, ये इक्वल होगी, क्योंकि ये तो हाइपोटेन्यूज है आपके पास, तो हाइपोटेन्यूज ऑलवेज ज़्यादा ही होगा आपके पास इन दोनों से। सो, ये साइड्स आपके पास इक्वल होगी। इट मीन्स जो आपके पास हम स्क्वायर करेंगे इसका, जब इनका स्क्वायर हम करेंगे तो क्या होगा हमारे पास, बी सी वो भी ए सी के बराबर है, तो हम टू ए सी लिख सकते हैं इसको, या टू बी सी भी हम इसको लिख सकते हैं। सो, हमारे पास क्या होगा, जो ए बी होगा हमारे पास वो आपके पास डबल हो जाएगा ए, या इसकी वैल्यू बनेगी A B square is equal to two A C square. Okay, हाँ, काफ़ी इजी क्वेश्चन है आपके पास, डायरेक्टली पाइथागोरस से हम इसको निकाल सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास the centroid of a triangle divides each median in the ratio. तो जो आपके पास सेंट्रॉइड्स होते हैं वो जो आपके पास ट्राइंगल होगी उसको मीडियन में से कौन सी रेशो में कट करते हैं, तो वो उनको हमारे जो कट करेंगे वो करेंगे टू इस टू वन की रेशो में। ओके, ये डायरेक्ट आंसर है आपके पास two is to one. Next है हमारे पास two pole of height six metre and eleven metre stand on a plane ground. If the distance between their feet is twelve metre then the distance between their tops. तो ये तो आपके पास काफ़ी इजी क्वेश्चन है। एक आपके पास ग्यारह मीटर है, दूसरा आपके पास छः मीटर है, बेस उनका बारह मीटर है, तो ये भी आपके पास बारह मीटर होगा। आपको ये डिस्टेंस निकालना है। ये कितना है टोटल, इलेवन है, ये सिक्स है। इलेवन में से सिक्स माइनस करेंगे फाइव, ये आपके पास फाइव है, ये ट्वेल्व है। ये आपको निकालना है with the help of Pythagoras theorem. Okay, तो ट्वेल्व का स्क्वायर करेंगे, मैं डायरेक्टली इसको यहाँ पे अप्लाई कर रहा हूँ, एंड इसका स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव, तकरीबन ये वन सिक्सटी नाइन बनेगा आपके पास, एंड इसका अगर मैं अंडररूट करूँगा तो थर्टीन। ओके, डायरेक्ट हम पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। So thirteen is the right answer. Next है हमारे पास the altitude drawn on equal side of an equilateral triangle are in the ratio of. तो आपको पता है equilateral triangle means all sides are equal. अगर यहाँ से एल्टीट्यूड भी आपके पास गिरते हैं तो वो एकदम कहाँ पे मिलते हैं आपके पास, सेंटर में आके मिलते हैं। ओके, एंड यहाँ पे पूछा गया है the altitude drawn an equal side of an equilateral triangle are in the ratio. तो ये किस रेशियो में आपके पास होते हैं, one is to one is to one ratio में। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास the sum of two number, दो नंबर है आपके पास x प्लस वाई, इनका सम कितना है hundred and their difference is fifty and इनका डिफरेंस कितना है आपके पास फिफ्टी। तो आपके पास टू इक्वेशन बन गई। X की वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं। X क्या आएगा हमारे पास, यहाँ से x की वैल्यू निकाल लीजिए, x is equal to hundred minus y, यहाँ पे पुट कर दीजिए, हमारे पास क्या आएगा x, सॉरी x की तो वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे hundred minus y minus y कितना हो जाए आपके पास two y is equal to fifty, ये साइड जाएगा माइनस का बनेगा तो y की वैल्यू कितनी आएगी ट्वेंटी फाइव हमारे पास यहाँ पे y की वैल्यू आएगी। सो, इस वैल्यू को यहीं पे पुट कर दीजिए, x plus y is equal to hundred, तो y की वैल्यू कितनी है आपके पास ट्वेंटी फाइव है, तो ये पहली साइड जाएगा तो seventy five, it mean x is equal to seventy five into twenty five यानी three is to one ratio. Okay, काफ़ी इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट हमारे पास अ मैन गोज ईस्ट, तो ये तो नॉर्मल डायरेक्शन का है, फाइव मीटर ईस्ट जा रहा है एंड डायरेक्शन किसी भी तरफ हम बना लेंगे, five metre twelve metre north में जा रहा है, आपको डिस्टेंस निकालना है। अगेन हम यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे एंड वही टर्म हमारे पास है twenty five plus one four four यानी one sixty nine, so thirteen is the right answer. Next है हमारे पास वन किलोमीटर स्क्वायर इज़, तो वह आपके पास किसके बराबर होता है, ये हमारे पास बराबर होता है वन ज़ीरो ज़ीरो हेक्टेयर्स के। Okay, so option number C जो है हमारे पास इसका राइट आंसर है, वन किलोमीटर स्क्वायर वो जो हंड्रेड हेक्टेयर है उसके बराबर होता है। नेक्स्ट है हमारे पास the altitude of rhombus whose area is three twenty metre square and the side is five metre. तो यहाँ पे आपको निकालना है एल्टीट्यूड ऑफ रोम्बस। एल्टीट्यूड आप इसे हाइट भी कह सकते हैं। ओके, तो जो हमारे पास एरिया होता है रोम्बस का, बेसिकली जो रोम्बस है उसको हम पैरेललोग्राम भी कह सकते हैं एंड पैरेललोग्राम का एरिया क्या होता है हमारे पास, base into height. Okay, so base into height का फार्मूला यहाँ पे लगेगा। एरिया, एरिया कितना है three twenty into five, sorry equal to five into H. Okay, and इसको रीअरेंज करेंगे तो डिवाइडेड बाई फाइव, तो यहाँ पे जो आंसर आएगा वो आएगा सिक्सटी फोर।
नेक्स्ट है हमारे पास the area of the square field. आपके पास यहाँ पे एक स्क्वायर फील्ड का एरिया है, okay, and rectangular field whose length is twice its breadth. And आपके पास एक रेक्टेंगुलर फील्ड भी है जिसकी जो लेंथ है आपके पास वो कितनी है, twice its breadth and has its perimeter equal to the perimeter of square. But condition है जो पैरामीटर है स्क्वायर का वो उसी के पैरामीटर के बराबर है। आपको रेक्टेंगल फील्ड का एरिया निकालना है। आपने एग्जाम्स में देखा होगा इस तरह के काफ़ी क्वेश्चन जो है आपके पास एग्जाम में पूछे गए हैं। सो, आइए इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। सो, जो आपको पहले टर्म गिवन होती है आपको केवल वो ही लेनी है, ओके। तो आपके पास यहाँ पे गिवन क्या है, एरिया ऑफ द या स्क्वायर ऑफ फील्ड। तो आपके पास जो फॉर्मूला होता है स्क्वायर या एरिया ऑफ स्क्वायर निकालने का वो होता है साइड का स्क्वायर, यानी S square is equal to five one eight four. तो साइड की वैल्यू कितनी होगी हमारे पास, side is equal to seventy two metre, okay. And perimeter किस तरह से हम निकालते हैं, पैरामीटर हमारे पास होता है four A, so this will be equal to two eight eight metre जो है आपके पास पैरामीटर है। अब जो आपके पास रेक्टेंगल है उसका पैरामीटर भी इसके बराबर है, ओके। तो जो इसका पैरामीटर है जब हम उसमें इस वैल्यू को ऐड करेंगे, तो चलिए अगला स्टेप जो है फॉलो करते हैं। So let the breadth of the rectangle, rectangle की ब्रेड्थ कितनी है आपके पास, उसको हम बी मान लेते हैं। सो लेंथ कितनी है उसकी आपके पास, टू बी, ओके, डबल है जो यहाँ पे गिवन है। एंड पैरामीटर कितना होता है रेक्टेंगल का हमारे पास, वो होता है लेंथ ब्रेड्थ एंड मल्टीप्लाई करेंगे टू से क्योंकि डबल है आपके पास, two into length into breadth, so length into breadth, okay. ये आपके पास क्या आ गया, इसका पैरामीटर आ गया रेक्टेंगल फील्ड का। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमें पता है कि इसका पैरामीटर किसके बराबर है, इसके बराबर है, ओके, सॉरी नॉट, मतलब एरिया ऑफ स्क्वायर के बराबर है, जो हमने अभी निकाला है, कितना निकाला है, टू एट एट जो पैरामीटर है। तो इस वैल्यू को हम रीअरेंज कर लेंगे इजी वे में, तो हमारे पास six B is equal to two eight eight upon six, okay, is equal to forty eight metre जो है हमारे पास यहाँ पे टर्म आ जाएगी। ये आपके पास बी की वैल्यू है। ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी पास, into two, this will be equal to ninety six, okay. And area of rectangle कितना होता है हमारे पास, ब्रेड्थ इंटू this, तो वैल्यू आपके पास गिवन है, so it mean forty eight into forty six, this will be equal to four zero six eight, okay, sorry four six zero eight. तो यहाँ पे राइट आंसर कौन होगा हमारे पास, Four six zero eight metre square. Okay, next है हमारे पास which is not a perfect cube. तो परफेक्ट क्यूब के लिए आप डायरेक्टली इसके फैक्टराइज इसको फैक्टर कीजिए एंड अगर आपके पास इक्वल टर्म्स नहीं बन रही है थ्री थ्री के पैटर्न्स में, it mean वो आपके पास परफेक्ट क्यूब नहीं है। तो यहाँ पे वन ज़ीरो एट जो है आपके पास परफेक्ट क्यूब नहीं है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास thirty three, the volume of a cube whose surface area fifty four. तो वॉल्यूम ऑफ क्यूब आपको निकालना है। सरफेस एरिया जब आपको गिवन है तो आप उसका इजी वे में आंसर निकाल सकते हैं। एंड जो क्यूब है उसका सरफेस एरिया आपके पास होता है six A square. Okay, value आपको गिवन है फिफ्टी फोर मीटर स्क्वायर, तो इसमें हम वैल्यूज़ को पुट कर लेंगे एंड इसका आंसर हम निकाल लेंगे। सो ए स्क्वायर यानी साइड आपके पास आ जाएगी nine, this will be equal to three. Okay, क्योंकि ये सिक्स इस साइड जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, थ्री जो है आपके पास साइड की वैल्यू आ गई। वॉल्यूम हमारे पास होता है A cube, it mean twenty seven metre cube. B is the right answer. Next है हमारे पास a train moving at a speed of seventy five kilometre per hour cover a certain distance in four point eight hours. To cover the same distance in three hour the train should have pass. आपके पास एक ट्रेन है, ओके, एंड, uh, उसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है सेवेंटी फाइव। सो एस वन मान लीजिए कितना है सेवेंटी फाइव, उसमें उसने कितना टाइम लगाया T one is equal to four point eight hours. उसने सेम डिस्टेंस कवर किया यानी एस टू कितना है आपके पास, sorry, to cover the same distance in three hour the train should have speed. तो अब आपको बताना है जो एस वन है वो स्पीड है, ओके, थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक हो गई, स्पीड है। एस टू क्या आएगा आपके पास, सेकंड स्पीड जो हमें कैलकुलेट करनी है। कितना टाइम पीरियड हमें पता है बट डिस्टेंस कांस्टेंट है, सो it means कि जो आपके पास डिस्टेंस है वो कांस्टेंट है। अगर टाइम कम हुआ है तो स्पीड क्या होगी, इंक्रीज होगी। It mean यहाँ पे हम यूज़ करेंगे according to inverse variance. It mean S one T one is equal to S two B two, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। सो वैल्यूज़ गिवन है हमारे पास सेवेंटी फाइव इंटू फोर्टी एट, क्योंकि फोर पॉइंट एट था तो मैंने इसको कन्वर्ट कर लिया, and is equal to X into three. So इसका हमारे पास क्या बन जाएगा, X is equal to one twenty. Okay, so X की वैल्यू आपके पास क्या होनी चाहिए, वन ट्वेंटी।
One twenty kilometre per hour जो है इसकी स्पीड जो है आपके पास होनी चाहिए। एंड नेक्स्ट है हमारे पास a flower pot has three red flower and six yellow flower, but is the probability of picking a red flower by closing your eye. तो आपको रेड फ्लावर जो है निकालने हैं, तो इजी प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है। थ्री रेड हैं, सिक्स आपके पास येलो हैं, टोटल आपके पास नाइन हो गए, आपको केवल रेड निकालने हैं। तो प्रोबेबिलिटी हम किस तरह से निकालते हैं, possible outcome divided by total आपके पास कितनी है, it will equal to one upon three. So A is the right answer. Okay, next direct question था आपके पास, area of trapezium is. So area of trapezium हमारे पास क्या होता है, half sum of parallel side into distance between them. A is the right answer. Next आपको यहाँ पे इसका, इसको सॉल्व करना था, क्यूब रूट निकलने थे हमारे पास, सॉरी रूट निकालने थे इसके और पता करना था वो किस तरह के रूट हैं। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी इजी है, आपको यहाँ पे यूज़ करना है distance formula, minus B plus minus B square minus four A C upon two A. Okay, directly A की वैल्यू बी की वैल्यू आपको यहाँ पे गिवन है। सो मैं डायरेक्टली इसका आंसर आपको बताता हूँ। जब हम वैल्यू पुट करेंगे तो six plus minus under root thirty six minus twenty four upon four हमारे पास आएगा। जो इसका हमारे पास यहाँ पे बनेगा वो हमारे पास बनेगा two sorry three plus under root three upon two plus minus. Okay, तो जब ये दो वैल्यूज़ हमारे पास है, it mean ये रियल वैल्यूज़ है हमारे पास, क्या है ये रियल वैल्यूज़ है एंड, uh, दोनों इक्वल भी नहीं है, यानी अनइक्वल है, बट ये आपके पास इरेशनल है। ओके, सो बी जो है हमारे पास यहाँ पे राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास the difference between maximum and minimum observation in data. तो जब हम मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू को निकालते हैं तो वह हमारे पास रिप्रेजेंट करती है रेंज को। Okay, range is the right answer. Next जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है mean of ten number is seventeen. आपके पास टेन नंबर का मीन कितना है, सेवनटीन। अब क्या हुआ है, जो आपके पास वैल्यूज़ हैं उनको फाइव फाइव इंक्रीज़ कर दिया है हमने। कितना इंक्रीज़ कर दिया है, मान लीजिए जो हमारे पास टेन नंबर थे वो टेन ही थे आपके पास, यानी टोटल कितना था, हंड्रेड था आपके पास। ओके, तो जब हमने हंड्रेड अपॉन टेन किया था तो हमारे पास बन गया था ten, sorry not ten, that is seventeen. Okay, mean of ten item is seventeen, तो यहाँ पे हंड्रेड नहीं हो सकता। सो अगर आपके पास टेन नंबर का मीन जो है सेवनटीन आ रहा है, so if each item is increase by five then new mean, अगर हर एक आइटम जो है पाँच इंक्रीज़ हो रही है तो मीन में क्या डिफरेंस पड़ेगा, मीन भी तो इंक्रीज़ होगा। If number of observation are increase by a then mean of observation is also increase by a. जितनी वैल्यू इंक्रीज़ होती है उतनी ही वैल्यू आपके पास मीन की भी इंक्रीज़ होती है। सो सेवन प्लस फाइव डायरेक्ट आपके पास होगा, कितना आएगा, ट्वेंटी टू। नेक्स्ट है हमारे पास if a a minus one is equal to eight then आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी टाइम एग्जाम में पूछे गए हैं, बट आपको थोड़ा सा यहाँ पे रीजनिंग यूज़ करनी पड़ेगी। इस इक्वेशन को हम ए के साथ डिवाइड करेंगे, जब ए के साथ डिवाइड करेंगे तो यहाँ से ये तो कैंसिल हो जाएगा, बट हमारे पास एट के ऊपर ए आ जाएगा। So a minus one is equal to eight, okay. And इसके बाद हमारे पास क्या बनेगा, एट ए आ गया, यानी ये इक्वेशन कुछ बन गई हमारे पास। अब ए को मैं परली साइड लेके जाऊंगा तो हमारे पास ये क्या बनेगा, एट ए, एंड आपको ये माइनस में चाहिए, so minus a is equal to minus one. अब ये वैल्यू जो आपके पास नेगेटिव में है ये पॉजिटिव में है, तो पूरी इक्वेशन को माइनस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्वेशन क्या बनेगी, minus a eight upon a is equal to plus one, okay, plus one जो है आपके पास इसका आंसर यहाँ पे आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the value of x on simplification x minus two, magnitude of x is equal to minus three. तो जब मैग्नीट्यूड ऑफ एक्स की वैल्यू आपको दी है तो आपको यहाँ पे फंक्शन यूज़ करना है f of x is equal to magnitude of x. It mean इसकी वैल्यू जो है वेरी करेगी आपके पास, माइनस एक्स कब होगा, प्लस एक्स कब होगा, जब एक्स की वैल्यू आपके पास माइनस कब होगा, जीरो से छोटी होगी, और पॉजिटिव कब होगा, जब जीरो से बड़ी होगी। दो कंडीशन है हमारे पास, तो यही हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। अब इफ़ अगर आपके पास x की वैल्यू ज़ीरो से छोटी है यानी माइनस में वैल्यू आएगी, सो x minus two और यहाँ पे x की वैल्यू क्या डालेंगे हम, minus x, this will equal to minus three. जब हम इसको सॉल्व करेंगे so x is equal to minus one, एक वैल्यू x की क्या आ गई, माइनस वन। दूसरी क्या कंडीशन थी, x जो है बड़ा है ज़ीरो से, so it will x minus two x is equal to minus three and this will be equal to x is equal to three. So values क्या आएगी हमारे पास, minus one comma three, okay.
So minus one comma three is the right answer. Next है हमारे पास which of the following is not a proper fraction. तो यहाँ पे बेसिकली जो अब क्वेश्चन आते हैं वो एक साथ दिए होते हैं, बट इन्होंने यहाँ पे आपको एक फोर फ्रैक्शन हैं ये। अब आपको बताना है प्रॉपर कौन है और इम्प्रॉपर कौन है हमारे पास। तो अगर आप देखोगे तो ये जो है आपके पास एक जैसी है, इक्विवेलेंट हम इन्हें नहीं कह सकते, बट सेम सेम फ्रैक्शन है आपके पास। अगर हम देखें तो थ्री अपॉन टू है आपके पास, फोर अपॉन थ्री है आपके पास, फाइव अपॉन थ्री है हमारे पास, बट जो सेवन अपॉन थ्री है वो आपके पास यहाँ पे इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है। ओके, क्यों अब इम्प्रॉपर क्यों है? क्योंकि इसका जो आपके पास डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर से बड़ा है। ओके, तो प्रॉपर एंड इम्प्रॉपर फ्रैक्शन पहले भी हमने स्टडी की थी। प्रॉपर क्या होगी, जिसमें आपके पास जो आपके पास न्यूमरेटर है वो बड़ा होगा as compare to denominator, but यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसका जो डिनोमिनेटर है आपके पास वो बड़ा है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास if a raise to power x is equal to b. तो ये क्वेश्चन काफ़ी लेंथी है, इसमें आपको सबसे पहले दोनों साइड लॉग लेना पड़ेगा। So a raise to power x, it means a x is equal to log b and log b by is equal to log x. So इसमें जब हम लॉग लेंगे तो मैं आपको एक बताता हूँ, बाकियों में उसी तरह से होगा। तो जब फर्स्ट में लेंगे तो आपके पास होगा x log of a is equal to log of b. Okay, अगले में भी सेम आपके पास होगा। जब मैं यहाँ पे लॉग लूँगा तो इसको मैं थोड़ा सा रीअरेंज करूँगा क्योंकि मुझे x की वैल्यू चाहिए, तो log b upon log a जो है यहाँ पे आपके पास ये बन जाएगा इक्वेशन नंबर वन। सेकंड में जहाँ पे x is equal to log, तो इसको बात करूँ तो इसमें भी आपके पास वही होगा y is equal to log c upon log b, और इसमें क्या होगा आपके पास z is equal to log a upon log c। तो आपको मल्टीप्लाई करना है सभी इक्वेशन को, और जब आप इनको मल्टीप्लाई करोगे तो डायरेक्टली आपके पास x y z is equal to one आ जाएगा। ओके, सो आपके पास b जो है इसका राइट आंसर होगा। सो गाइज मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन सफिशेंट हैं आज की वीडियो के लिए। ओके, नेक्स्ट जो वीडियो आएगी उसमें हम बाकी बचे हुए क्वेश्चंस को कवर करेंगे। आज मैथ सेक्शन था इसलिए इसने काफ़ी ज़्यादा टाइम लिया है, एंड नेक्स्ट सेशन में हम आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन को कवर करेंगे। आप देखोगे ये क्वेश्चन अब भी जो टेट आता है उसमें इसी तरह के क्वेश्चन आपके सामने आते हैं। सो, इस यहाँ से आपको क्वेश्चन भी या जो लेटेस्ट क्वेश्चन है उसमें भी हेल्प होगी, एंड जो हम यहाँ पे फॉर्मूलेज आपको बता रहे हैं किस तरह से इन क्वेश्चन को हम सॉल्व कर रहे हैं वो भी आपको पता लगता रहेगा। ओके, तो इस तरह से आप इन क्वेश्चंस को कर सकते हैं।
सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.